हेलो एब्रिवान, वेलकम टो माई यूटुब चानल सेंपल नर्सिंग नोट्स अजी आमें इई वीडियो रे अनोटमी और फिजियो लोजी रो हेमाटोलोजिक सिस्टम बाप ब्लाड टापीक रू किछे इंपोर्टान्ट क्वेस्चिन आंसर डिसकस करी बाँ ता पूर बोरू आमें प्रिभीयस वीडियो रे पहचारी थिवा क्वेस्चिन दा आंसर जानी ने बाँ तार राइट आंसर हेऊची अपसंट दी ग्योनिया वम आव बूद काम जोना यहारा राइट आंसर देचंदी आव जी फर्स्ट राइट आंसर देचंदी तांकर नाम हेऊची प्रग्या परिमिता कंग्राचुलेशन प्रग्या ओके तबी चालो आजीरो क्लास टी आमें स्टार्ट कोरिने बा आजीरो आमोरो फर्स्ट क्वेस्चिन हेऊची सिधा चलो को दिखिवा को गोले आमको क्वेस्चिन पहुच राहीची की स्प्लीन के उठी आवस्तीता एठी लाइज अगेंस्ट कराहीची मने रिप्स रो पहुच्छो को ही स्प्लीन होची ना आमर जो भायरताल अर्गन गोडिक होची स्प्लीन, हार्ट, लिवर, लॉंग्स इस सब को की कवर करची रिप्स कवर करची सिधी पाइं पहुच राहीची की ते नमबर रिप्स रा अगेंस्ट रे बा पहुच्छो को स्प्लीन आबस्तीता आमर राइट अंसर होची अपसंदी, 9-11 रिप्स पर जंता जो एरिया होची से एरियारे स्प्लीन आबस्तीता एबंग एरियाटे होची लेप्ट हाइपोकंड्रियाक रिजन आब दा अब्ढमेन स्प्ले इस लर्जेस्ट ओर्गर सिस्टम आउ स्प्लेस सौब्स अपनी लिंघ सौपट अब गोसप्लीन आइबड़ राइप्सक्चाइः 血स आब एठी maximum reservoir of blood meaning कोना, मने maximum amount of blood क्यों थे reserve एकी बस store है की थाए? तेवे आमा right answer काण है बाँ? The right answer is option A. The maximum reservoir of blood is veins. The next question is, which among the following is required for the production of RBC? एही option मारंको मध्योरू RBC production पाई क्यों element दोरकार बा क्यों vitamin दोरकार? अमार option गुडिक है विटामिन A, folic acid, vitamin D and vitamin E. अमा right answer है एठी option B. RBC production पाई folic acid रो दोरकार होई थाए? Next question है उची, neutrophils are responsible for apoptosis, pinocytosis, phagocytosis and endocytosis? अमारे टीजियों चारुटीजां का option होची, ताह है है उची action बाकी ची कार्ज़ूरूरूरू तरथे आमको पहुचरा है उची की neutrophils A, option मानको मध्योरू क्यों action पाई responsible होई थाए? अमारे राइट अंसर है उची, option C, phagocytosis, इफ phagocytosis रा मेनिंग है उची, जेते बड़े आमा बोडी भीतरू कू foreign bodies, माने बैक्टेरिया गुडिक को entry करी थाँती, से बड़े आमोरी human cell से बैक्टेरिया गुडिक को engulf, माने गेली की ताको destroy करी दिये, से ही आक्षिन कू ph phagocytosis मुलिक कोहा जाए, एबां एही phagocytosis action by neutrophil responsible, ओके देन आमरे नेक्स्ट क्वेस्टिन है उची, the last product in the process of blood coagulation is thromboplastin, prothrombin, fribrin and thrombin, आमरे जियों blood coagulation प्रोसेस हुची, से ही प्रोसेस रा लास्ट प्रोड़ेक्ट काण, ताह आमको पचराईची, बास से ही प्रो इठी आमें टिके डिटियल ले बुझी ने बा, blood coagulation प्रोसेस काण, एह blood coagulation प्रोसेस रा फर्स्ट टेप हुची, constriction of the blood vessels, फर्स्ट, blood vessel गोडी का constriction हुए, तापरे टेंपरारी भाबरे platelet plug formation हुए, देन थर्ड स्टेपरे, activation of the coagulation cascade, coagulation cascade activate हुए, तापरे देन एपरे formation of fibrin plug or the final clot, लास्ट एपरे कौण हुए, आमको एटा ही question थिला, तेपे आमरे right answer कौण हेला, अप्सिल C, the last product of blood coagulation process is fibrin, आमरे next question है उची, विचे मंग दो following is the most probable diagnosis, if RBC, WBC and platelet count is depressed, एटी आमको पचरा ही ची कि आमा बोडी री जित्त बड़े RBC, WBC आओ platelet count कौमी थाए, शित्त बड़े एह option मानको मध्योनू, क्यों disease टी आमको होई थाए, बाग को disease हे बारो अधिको संभा बना थाए, अमरे right answer हे उची, option B, आप्लेस्टिक एनेमिया हे बारो संभा बना थाए, अमरे next question हे उची, thrombocytopenia stands for weakness of platelet aggregation, reduced platelet count, increased platelet count, unnormal platelet count, इठी आमरे question हे उची कि thrombocytopenia कहा कुकुआ जाए, अमरे right answer हे उची, option B, जित बड़े अमरे blood रहे, platelet count कौमे थाए, सित बड़े से condition कु thrombocytopenia कोहा जाए, अमरे next question हे उची, lifespan of neutrophil is 120 days, 2-5 days, 24 hours and 4-6 hours, अमरे right answer हे उची, option B, lifespan of neutrophil is 2-5 days, then platelet जो lifespan हे उची, 8-12 days, lifespan of RBC is 120 days and lifespan of WBC is 12-20 days, अमरे next question हे उची, an emboli is, movable blood clut, movable depres, movable pulse and movable air bubble, अमों के ठी पहुच रहे जिकी, emboli रहे meaning काणा, हमरे right answer हे उची, option A, emboli रहे meaning हे उची, movable blood clot, body रे गुट्टे जागारे, गुट्टे और्गन रे blood clot क्रियाट हे जिची, जिते बड़े से blood clot breaks होई, अन्य गुट्टे जागा को अनाधर पार्ट को ट्राबल करी बारे लागे भेन मद्योंने, सिते बड़े से condition को emboli रहे कोहा जाए, अमरे next question हे उची, total number of blood clotting factors are 12, 13, 14 and 15, अमरे blood clotting factor गुटी को के तो टी बोली, अमको इठरे पोचर आएजी, अमरे right answer हे होजी, option B, the total number of blood clotting factors are 13, एक गुटी को हे होजी, अमरे 13 clotting factors, factor 1, fibrinogen, factor 2, prothrombin, factor 3, tissue thromboplastin, factor 4, calcium ions, factor 5, level factor, factor 6, अमरे नहीं, factor 7, is stable factor, factor 8, is anti-haemophilic factor, factor 9, is Christmas factor, factor 10, is tward power factor, factor 11, is plasma thromboplastin antecedent, factor 12, is Heisman factor, and factor 13, is fibrin stabilizing factor, एक गुटी कोटी के ठेक से पढ़िने में, देल आमरे नेक्स्ट प्वेस्चिन हे होजी, प्लेटलेट्स कान बी स्टोर्ड आट, माइनस 42, माइनस 50 डिग्री सेल्सियस, माइनस 30 डिग्री सेल्सियस, 4 डिग्री सेल्सियस, और, 22, 24 डिग्री सेल्सियस, प्लेटलेट कुडी को के ठेक ठेक सेल्प्राइचर रखा जाए, वोली आमको, question पर आएची, आमारा राइट अंसर ने हुजी, और आसजिया, प्लेटलेट्स कान बी स्टोर्ड आज, 20 to 24 degrees Celsius for 5 days मने प्लेट लेट जेन दिना कॉनेक्ट होई थाई से दिना ठारू 5 देगे परचनत प्लेट लेट को 20 to 24 degrees Celsius रे स्टोर करी रखे हेब देन नेक्स्ट क्वेस्टिन हेऊची हेमोफिलिया A is caused by lack of clotting factor 7, 8, 9 और 10 हेमोफिलिया A disease D क्यों clotting factor रभावर होई थाई आमरे राइट अंसर हेऊची option B clotting factor 8 रभावर हेमोफिलिया A disease D होई थाई एबं clotting factor 9 रभावर हेमोफिलिया B disease D होई थाई आमरे नेक्स्ट क्वेस्टिन हेऊची most common childhood malignancy is ALL, AML Williams tumor and retinoblastoma एठारे childhood malignancy मेनिंग हेऊची childhood cancer एई option मानं को मध्यूनू केई option T हेऊची most common childhood malignancy बा childhood cancer आमरे राइट अंसर हेऊची option A ALL बा acute lymphocytic leukemia एबंग एई cancer बा एई leukemia बाद ठारू 14 येर चिल्डरन मानं को मध्य इने बेसी दिखा दे था है एबंग AML रफूल फ्राम हेऊची acute myeloid leukemia नेक्स्ट इज बीटामिन B12 डिफिसियंसी कोजेस एप्लास्टिक अनेमिया आयन डिफिसियंसी अनेमिया पनिसियस अनेमिया और हेमोलाइटिक अनेमिया बीटामिन B12 डिफिसियंसी रे क्यों अनेमिया होई था है अमर राइट आंसर हेऊची अप्संस C बीटामिन B डिफिसियंसी कारणोरू पनिसियस अनेमिया होई था है नेक्स्ट इस विच एमोंग दो फॉलोईंग ब्लाट टेस्ट रेफिसियंसी रेफिसियंसी अनेमिया करेक्टली एई अप्सं मानको मोधिरू केउं ब्लाट टेस्ट द्वारा आइड़न डेफिसियंसी अनेमिया correctly reflects होई थाए, बाय डाइग्नोस होई पर थाए आमारी राइट अंसर हेऊची अपसें C, MC at C test यहार फोल फ्रम हेऊची मेन कापस्कोलर हेमोगलोविन कंसेंट्रेशन यही टेस्ट द्वारा RBC रो साइज गुडिका reflect होई पर थाए अबां, RBC रो किते हीमोगलोविन अची तहां जोना पोड़ी थाए अमारी राइट आंसर हेऊची अपसन A तीबिया साइट रू इंप्यान मान को पाई बोन मारो बैपसी पाई बोन मारो अस्विरेशन कोरा जाई थाए नेक्स नमबर इस Increased RBCS count इस नो नाज अनेमिया, लूकेमिया, पॉलिसाइथिमिया, अन्थालेसिमिया अमारी राइट आंसर हेऊची अपसन C जेते बढ़े ब्लॉड रे RBCS count इंक्रीज वे से टाउम को पॉलिसाइथिमिया कोहा जाए अमारी नेक्स्ट क्वेस्टिन हेऊची इस ब्लॉड ग्रूप इस नो नाज उनिवर्साल रिसिपेंट्स क्यों ब्लॉड ग्रूप को उनिवर्साल रिसिपेंट ब्लॉड ग्रूप बुलिक कोहा जाए अपसन गुडिका हेऊची O negative, O positive AB positive and AB negative एई क्वेस्टिन ती आपन मान को पाई जिव मान को यहारा एंसर आशची अमने comment box को जाए comment करें यहारा answer दियांतू अमरा next question हेऊची identify the instrument given in the image एई मेज रिजी इंस्ट्रूमेन ती देईची ताको identify कोरे आपन माई को भाजाईची एअरा option गुडिका हेऊची tonometer, piatchimeter, keratometer and apthalmometer अमरा right answer हेऊची option A this instrument is tonometer एबंग एहा को intraocular pressure major करवा पाई यूज करा जाए थाए अमरा next and last question हेऊची identify the catheter shown in the picture एपसन गुडिका हेऊची pi c c line, pressure monitoring line central venous catheter and milk cut catheter अमरा right answer हेऊची option C A catheter T हेऊची central venous catheter एबे एई वीडियोटी सेसो ही जाएची other question answer गुडिका में next video रे पढ़िबा I hope कि ए वीडियोटी आपण मानको पाई helpful होई पारची जोदी हाँ तेबे वीडियोटी को like, share and comment कोरी बाको भुली वे नाही एबुँग जियोमानी चानेल को नियूँ वस्चंदी चानेल दे को subscribe कोरी ने बे thanks for watching, have a nice day